अफेयर्स के आज के अंक में मैं आप सभी के लिए कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs लेकर आया हूं जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और आप सभी इन Current Affairs से नोट्स बनाइए और क्रम से इनको करते जाइए। आज जो है मैंने कुछ इकोनॉमी के जुड़े हुए Current Affairs भी रखे हैं और जल्दी आपको अब मैं बजट और इकोनॉमिक सर्वे भी पढ़ाऊंगा। आगे आने वाले Current Affairs में बजट और इकोनॉमिक सर्वे 2023-24 को भी हम पढ़ेंगे, ताकि परीक्षा से पहले पहले बजट और इकोनॉमिक सर्वे आपका हो जाए। तो जो इम्पोर्टेंट पक्ष होंगे वो मैं करवा दूंगा, ठीक है। चलिए मैं शुरू कर रहा हूं। देखिए ये आपका जो है आ, पहले नवरत्न एक कंपनी होती थी, एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, यानी सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। इसका फुल फॉर्म है आपका, ये है आपका <clears throat> R E C. R E C का फुल फॉर्म है रूरल इलेक्ट्रिक कॉरपोरेशन। हाँ, रूरल इलेक्ट्रिक कॉरपोरेशन ये पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। इक्कीस इक्कीस सितंबर 2022 को भारत सरकार के द्वारा आरईसी को महारत्न का दर्जा दिया गया है। तो ये महारत्न बन गई है। अब पहले नवरत्न हुआ करती थी, अब ये महारत्न कंपनी बन गई है, ठीक है। महारत्न, नवरत्न, मिनी रत्न का कॉन्सेप्ट है आपका। तो अब इस समय भारत सरकार के टोटल 12 महारत्न कंपनियां हो चुकी हैं। टोटल कितनी हो गई हैं? 12 महारत्न कंपनियां हो गई हैं। तो वित्त मंत्रालय के अधीन लोक उद्यम विभाग है। लोक उद्यम विभाग के द्वारा आदेश पारित किया गया। 21 सितंबर 2022 को भारत सरकार ने आरईसी को जो है महारत्न का दर्जा दिया है। इस तरीके से टोटल महारत्न कंपनियों की संख्या हो गई है 12। अब एक कौन है 12 कंपनियां? एक तो आपकी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड है, जिसको हम भेल कहते हैं, Bharat heavy electricals limited भेल BHEL। दूसरा आपका जो है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसको हम बीपीसीएल कहते हैं, ये भी महारत्न कंपनी है। कोल इंडिया लिमिटेड सीआईएल, ये भी महारत्न कंपनी है। गेल आपकी GAIL, GAIL India limited, ये भी आपकी जो है महारत्न कंपनी है। Indian oil corporation limited IOCL, ये भी महारत्न कंपनी है। एनटीपीसी आपकी, ये भी आपकी महारत्न कंपनी है। ONGC oil and natural gas corporation limited, ये भी महारत्न कंपनी है। Steel authority of India limited SAIL, ये भी आपकी महारत्न कंपनी है। एक आपकी power grid corporation of India limited है पीजीसीआईएल, ये भी आपकी महारत्न कंपनी है। Hindustan petroleum corporation limited HPCL, ये भी आपकी महारत्न कंपनी है। एक आपकी पिछले साल बनाई गई थी power finance corporation limited, ये आपकी है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, जिसका नाम है पीएफसी। पहले ये बनाई गई थी, ग्यारहवीं ये थी आपकी पीएफसी, और बारहवीं बन गई है आरईसी, रूरल इलेक्ट्रिक कॉरपोरेशन, ये आपकी बन गई है बारहवीं। तो आरईसी लिमिटेड को क्या बना दिया गया है? बारहवां महारत्न। एक तो ये दिमाग में बैठा के रखना है, क्या बन गया है? बारहवां महारत्न कंपनी के तौर पे इसको बना दिया गया है। ठीक, क्लियर है, स्पष्ट है। तो आरईसी जो है आपकी अब महारत्न कंपनी हो चुकी है और इस तरीके से महारत्न की संख्या बारह है। नवरत्न की संख्या भी बारह हो गई है, नवरत्न कंपनियां भी बारह हो चुकी हैं। ठीक है, नवरत्न कंपनियां भी बारह हैं इस समय टोटल। ठीक है, और 2021 में पीएफसी बनी थी ग्यारहवीं, आरईसी हो गई बारहवीं, और आपकी बारह महारत्न बारह नवरत्न कंपनियां। ये आपको ध्यान रखना है, आरईसी से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आरईसी आपको दिमाग में बैठा रखना है। क्लियर है, स्पष्ट सभी को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अगला है आपका इंटरनेशनल जो है मॉनेटरी फंड जो आपका है, अंतरराष्ट्रीय मौद्रिक फंड जो आपका है, उसके द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक ये जारी किया जाता है और इसके तहत बताया जाता है कि विश्व की किस अर्थव्यवस्था किस गति के साथ बढ़ रही है। ठीक है, ये एक रिपोर्ट जारी करता है, रॉकी रिकवरी करके एक रिपोर्ट इसकी अभी जारी हुई थी। तो देखो, इससे क्वेश्चन आता है, लेटेस्ट का डेटा आपको पता होना चाहिए। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की रिपोर्ट आई है आपकी, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2023 की, की रिपोर्ट जारी की गई है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट ये आपकी अप्रैल 2023 में आई है और ये एक तरीके से विश्व की जो अर्थव्यवस्थाएं हैं ना, उनके जीडीपी में क्या बढ़ोतरी हो रही है, क्या वृद्धि दर चल रही है, उन सब के बारे में बताता है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के अंतर्गत इंडिया की जीडीपी में क्या वृद्धि है, ठीक है, हमारे देश की जीडीपी में क्या वृद्धि है, इसको हम समझने का यहाँ पे ध्यान देखेंगे। इंडिया जीडीपी, तो इंडिया के जीडीपी की यदि हम बात करते हैं तो ये कह रहा है आईएमएफ की ये रिपोर्ट करे कि भारत की जीडीपी 2022 के लिए 6.8% के दर से बढ़ रही थी। 2022 में जो है 6.8% के दर से बढ़ रही है और वहीं 2023 और 24 के लिए अनुमान लगाया गया है। अभी 2023 चल रहा है और 2024 आएगा, तो 2023 में थोड़ा रफ्तार कम बताई इन्होंने, 5.9%। देखो अलग-अलग अनुमान होते हैं, आरबीआई अपने अनुमान देता है, आईएमएफ अलग देता है, वर्ल्ड बैंक अलग देता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए ये चीज़, ठीक है। और 6.3% इन्होंने 2024 के लिए बताया है, तो 2022 में 6.8 दर्ज की गई है, काफी अच्छी रफ्तार से चल रही है वैश्विक अर्थव्यवस्था, ठीक है। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को?
स्पष्ट है, इंडिया की ये आपको लिख लेना है, ठीक है। आईएमएफ के द्वारा जारी की गई है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलेट अप्रैल 2023 का ये जो है रिपोर्ट है, जिसमें से 2022 के लिए इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी है, 6.8% और 2023 में 5.9% और 2024 के लिए 6.3%। ये ग्रोथ रेट ग्रोथ रेट के तौर पे इसको रखा गया है, ठीक है। वहीं जो वैश्विक अर्थव्यवस्था है, वर्ल्ड का जो इकोनॉमी है, सभी को यदि कंपेयर करें, सभी को जोड़ें, तो 2022 में वर्ल्ड की इकोनॉमी सिर्फ और सिर्फ 3.4% की ग्रोथ से बढ़ रही है। तो वर्ल्ड इकोनॉमी से भारत की इकोनॉमी ज़्यादा ग्रोइंग है, बहुत तेजी से फास्ट तरीके से बढ़ रहे हैं। 2023 में 2.8% और 2024 के लिए वर्ल्ड इकोनॉमी जो है आपकी वो 3% के गति से बढ़ेगी। तो ये विश्व की अर्थव्यवस्था है, सभी अर्थव्यवस्थाओं को जोड़ करके इन्होंने बनाया, कंप्रीहेंसिव रिपोर्ट है। और भारत की 2022 में 6.8, ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है, 23 में 5.9 और 24 में 6.3। तो एक तो आपका ये है रिपोर्ट। अब देखो ऐसे ही बहुत सारी संस्थाएं आपकी जारी करती है, मैं आरबीआई वगैरह का भी बताऊंगा, इकोनॉमिक सर्वे भी बताता है। एक आपका जो है एशिया विकास बैंक है, एशियन डेवलपमेंट आउटलुक ये जारी करता है, ठीक है, अप्रैल 2023 का आ चुका है एशियन डेवलपमेंट आउटलुक, ठीक है। तो एशियन डेवलपमेंट आउटलुक के हिसाब से ये कौन है, कौन जारी करता है, एशियाई विकास बैंक एडीबी। ये कहां पे अवस्थित है, इसका मुख्यालय मनीला में, फिलीपींस की राजधानी मनीला में अवस्थित है। तो इसके द्वारा, एडीबी के द्वारा जो है आपका जो है एशियन डेवलपमेंट आउटलुक जारी किया गया है। इसके तहत भी देखिए अब बताया गया है कि भारत की जीडीपी क्या रहेगी, इसमें भी एक रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट के हिसाब से भारत की जीडीपी 2021 में कितनी रही, 2022 में कितनी रही, 2023 में कितनी रही और 2024 में कितनी रही, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशिया का वर्ल्ड बैंक है ये मान के चलिए, एशिया के लिए वर्ल्ड बैंक है। तो सबसे पहले इसने बताया कि एशिया की जीडीपी टोटल कितनी रही, मतलब एशिया कॉन्टिनेंट की जीडीपी कितनी रही, और इसके बाद फिर हम भारत की जीडीपी के तरफ आएंगे, ठीक है। तो एशिया की जीडीपी इसने बताया सबसे पहले, एशिया की जीडीपी आईएमएफ के द्वारा वर्ल्ड और इंडिया की जीडीपी है ना, बाकी हर कंट्री की जीडीपी बताता है। तो हमने भारत और वर्ल्ड की कंपेयर कर ली, यहाँ पे पहले एशिया की देखिए फिर इंडिया की देखते हैं। एशिया की जीडीपी 2021 में थी 7.2%, ठीक है, ये ध्यान रखना है। जीडीपी तो समझते हो ना, सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है। दूसरा है आपका 2022 में काफी कम हुई 4.2 ठीक है, इसके बाद 2023 में 4.8% अनुमानित है और यहां पर भी 4.8% के आसपास ही है आपकी। तो ये इन्होंने बताया एशिया की जीडीपी। अब बात करते हैं भारत की जीडीपी कितनी है। तो भारत की जीडीपी का बहुत बड़े लेवल पे इन्होंने बताया कि भारत की जीडीपी बहुत ज्यादा ग्रोइंग जीडीपी है और 2021 में इन्होंने बताया कि भारत की जीडीपी 9.1% की गति से बढ़ी है। 9.1% के आसपास जो है भारत की जीडीपी में वृद्धि दर हुई है। वहीं 2022 की बात करें तो 2022 में 6.8%, ठीक है, और 2023 में इन्होंने बताया 6.4%, 6.4% और 2024 में 6.7%, ठीक है। अब यहां पे यदि हम कंपेयर करते हैं यदि, तो आप पाएंगे कि 2022 के लिए 6.8% आईएमएफ भी बता रहा है और एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा भी 2022 के लिए 6.8% बताया गया है, ठीक है। और 2023 का जो 24 का प्रोजेक्शन है उस प्रोजेक्शन को भी यदि आप देखेंगे तो वहां पर आईएमएफ के द्वारा प्रोजेक्शन 5.9 किया गया था, लेकिन उन्होंने छह परसेंट, छह दशमलव चार किया है। और आईएमएफ ने 2024 का जो प्रोजेक्शन 6.3 किया था उसको 6.7 किया है, ठीक है। तो ये एशियन डेवलपमेंट की रिपोर्ट आई है, एशियन डेवलपमेंट आउटलुक अप्रैल 2023। तो ये दो डेटा आपको पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल लेवल पे भारत की जीडीपी को लेकर के अन्य क्या कह रही हैं, अन्य जो है रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं, ठीक है। बाकी हम इकोनॉमिक सर्वे और बजट वगैरह जब पढ़ेंगे तो वहां पर भी हम देख लेंगे कि हमारी बजट और इकोनॉमिक सर्वे में क्या बोला जा रहा है, ठीक है। क्लियर है, स्पष्ट है, सभी ध्यान रखिएगा, ये लिख लिया सभी ने, क्लियर है। ये वाला रिपोर्ट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और एशिया से नहीं पूछा जाएगा, इंडिया से ही पूछा जाएगा, मैंने कंपेयर है करवाया आपको। नेक्स्ट, अब आप देख रहे होंगे इस समय गर्मी का मौसम चल रहा है, हो रही है बारिश, तो जलवायु परिवर्तन तो बहुत तेजी से हो रहा है। तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 आ चुका है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 ये आ चुका है। और सबसे दुर्भाग्य की बात यह है कि इसके टॉप थ्री में कोई नहीं है, कोई देश नहीं है। स्टार्ट होता है टॉप फोर से, टॉप तीन देश में किसी को स्थान नहीं दे दिया गया, ठीक है। तो टॉप थ्री में कोई नहीं है। टॉप फोर में आपका डेनमार्क है, डेनमार्क चौथे नंबर से चालू होता है, चौथे नंबर पे है डेनमार्क, टॉप थ्री खाली पड़ा है अभी डेनमार्क।
डेनमार्क को चौथा नंबर मिला है। इसके बाद डेनमार्क के बाद स्वीडन है, ठीक है, इसके बाद पाँचवें नंबर पे स्वीडन है। भारत की यदि बात करें तो भारत का रैंक है आठवां नंबर, आठवें नंबर पे है हमारा भारत। भारत की रैंक है आठवें नंबर पे भारत है, आठवें नंबर पे भारत है। भारत का स्कोर आठवां है इसमें। अब देखिए एक्चुअली है क्या आपका, देखिए इसमें चौदह संकेतक हैं और चार श्रेणियाँ बनाई गई हैं। जैसे ग्रीन हाउस उत्सर्जन कितना हो रहा है, ठीक है, चार श्रेणियों का एक वेटेज दिया गया है। जैसे किसी देश में ग्रीन हाउस उत्सर्जन कितना हो रहा है, नवीकरणीय ऊर्जा कितनी उपयोग हो रही है, ऊर्जा उपयोग कितना किया जा रहा है, जलवायु नीति क्या है किसी देश की, उन चार श्रेणियों के आधार पे चौदह संकेतक बनाए गए, इंडिकेटर्स बनाए हैं, उसी आधार पे पूरा का पूरा प्रदर्शन निकाला जाता है, ठीक है। तो अभी टॉप थ्री में कोई देश नहीं है, चौथे नंबर पे डेनमार्क है। भारत का जो है कौन सा स्थान है, भारत आठवें नंबर पे है, ध्यान रखना है। भारत का रैंक क्या है, भारत आठवें नंबर पे है यहाँ पर, ठीक है। पहले इससे पहले देखा जाए तो 2022 में दसवें नंबर पे थे, अभी हमारी रैंक में सुधार हुआ है, हम लगातार इन्वायरमेंट को लेकर काम कर रहे हैं। तो जलवायु परिवर्तन सूचकांक में भारत का आठवां स्थान है और डेनमार्क चौथे नंबर पे। तो देखा जाए तो भारत विश्व में एक बड़ा ही जिम्मेदार देश के तौर पे आपका बन रहा है, ठीक है। आपको पता होगा नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन खाली पड़ा है, नंबर चार डेनमार्क है, नंबर पांच स्वीडन है, फिर चिली है, मोरक्को है, फिर भारत है आपका, ठीक है। तो जलवायु प्रदर्शन में हम बेहतर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया कर रहे हैं, ठीक, क्लियर है, स्पष्ट है। चलिए अब आगे चलते हैं। पैसा, विदेशी कर्ज, भारत के ऊपर भी बहुत विदेशी कर्ज है, इतना सारा डेवलपमेंट चल रहा है, सरकार महँगाई भी बढ़ा रही है, बट आप देखेंगे तो इतनी सारी योजनाएँ चल रही हैं, ऐसे नहीं चल रही हैं। भारत सरकार ने भी विदेशों से बहुत सारा कर्ज ले रखा है, हमारे ऊपर बहुत बाह्य ऋण है। तो दिसंबर के 2022 का ये आंकड़ा है, दिसंबर 2022 का डेटा है कि दिसंबर 2022 के अंत तक में भारत के पास कितना कर्जा था, विदेशी ऋण कितना था। तो भारत के पास दिसंबर 2022 के अंतिम समय तक में 613.1 बिलियन डॉलर, बहुत बड़ी रकम होती है ये, ठीक है, बिलियन डॉलर हमारे पास क्या है, कर्ज है। 613.1 बिलियन डॉलर का कर्ज हमने ले रखा है, दिमाग में बैठा के रखिएगा। और ये बढ़ता जा रहा है, सितंबर 2022 से 7.3 बिलियन डॉलर बढ़ चुका है, ध्यान रखिएगा। और जीडीपी से, जीडीपी का लगभग 19.1% आपका कर्ज ही है, ठीक है। तो जो कार्य योजना इतनी हो रही, इतना विकास हो रहा है, आप सोचेंगे देखेंगे तो दीर्घावधिक ऋण काफी ज्यादा है और अल्पावधिक ऋण भी हमने ले रखा है, ठीक है। तो 613 बिलियन डॉलर भारत सरकार के ऊपर कर्जा है अभी, ठीक है, ध्यान रखना है इस बात को। क्लियर है सभी को? एक ये आपको डेटा याद रखना है, ठीक है। अगला चलते हैं नेक्स्ट। एक ये आपका भारत में भारत का पहला पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन हुआ था, इंडिया एनिमल हेल्थ समिट हुई थी आपकी 6 से 7 जुलाई 2022 को, ठीक है। 6 से 7 जुलाई 2022 को नई दिल्ली में प्रथम भारत पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन हुआ था। First India animal health summit 2022 हुई थी। कब कब हुई थी? 6 से 7 जुलाई को। कहां हुई आपकी? नई दिल्ली में। कहां हुई? तो दो दिवसीय सम्मेलन था। इसका उद्घाटन केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन एवं डेयरी मंत्रालय के द्वारा किया गया था, ठीक है। ये आप देख पा रहे होंगे, केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन, डेयरी मंत्रालय के द्वारा किया गया था। और इसके तहत कई सारे जो भारत सरकार के भारतीय खाद्य एवं कृषि परिषद जो आपकी है और साथ में पशुपालन और डेयरी विभाग, इन दोनों के सहयोग से इसको किया गया था। तो पहला पशु समिट आपकी, पशु स्वास्थ्य समिट आपकी, एनिमल हेल्थ शिखर सम्मेलन आपका ये आयोजित किया गया था। तो अपने आप में एक अनोखा प्रयोग है, अनोखी जो है बहस है आपकी, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश यूपीपीसीएस जो दे रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश के साथ साथ भी भारत के बहुत सारे स्टेट हैं जहां पे इन्वेस्टर समिट आपकी होती है, ठीक है। तो यूपी में भी अब आपको पता है कि इन्वेस्टमेंट के लिए लगातार समिट की जा रही हैं, तो यूपी में भी एक इन्वेस्टर समिट आपकी हर साल होती है आपकी। तो यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट अभी हुई थी आपकी, ठीक है। और देखिए जब तक हमें निवेश नहीं होगा तब तक कैसे हम काम कर पाएंगे, कैसे इंफ्रा डेवलप कर पाएंगे। तो यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट आपकी अभी हुई थी 10 से 12 फरवरी को, 10 से 12 फरवरी 2023 को। अब ये निवेशकों के लिए एक अच्छा माहौल देने की बात होती है। 10 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका आरंभ किया गया था और 12 फरवरी को इसको जो हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं उनके द्वारा इसका समापन किया गया था। तो इसमें क्या-क्या किया गया? सबसे पहला इस सम्मेलन के दौरान ग्लोबल ट्रेड शो, एक ग्लोबल ट्रेड शो और इन्वेस्ट यूपी 2.0 का शुभारंभ किया गया। ग्लोबल ठीक है, यूपी ग्लोबल आपको इन्वेस्टर समिट है आपकी 2023 की, उससे जुड़ी हुई चीजें बता रहा हूं, ठीक है। तो इसमें global trade show, trade show पहली चीज, दूसरा आपका क्या है, invest UP, invest UP 2.0, invest UP 2.0 का शुभारंभ किया गया, ठीक है। और you Uttar Pradesh global investor summit में उत्तर प्रदेश सरकार ये सबसे बड़ा शीर्ष निवेशक समिट के तौर पे इसको डेवलप किया गया है, बनाया गया है। अब देखिए, वैसे तो भारत की अर्थव्यवस्था को हमें 5 ट्रिलियन ले जाना है, लेकिन 5 ट्रिलियन ले जाने में उत्तर प्रदेश सरकार ने लक्ष्य रखा है कि 1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था हम बनाएंगे। आने वाले 5 वर्षों में यूपी की इकोनॉमी हम कितनी बनाने जा रहे हैं, 1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाए जा रहे हैं। 1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य रखा है यूपी की अर्थव्यवस्था का। अब जब 1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था का लक्ष्य रखा है तो निश्चित तौर पे निवेश उन्मुख एक इकोसिस्टम डेवलप करना होगा ताकि निवेशक आकर के यहां पर काम कर सके, यहां पर पैसा दे सके। तो लगभग लगभग काफी बड़े स्तर पे निवेशक उत्तर प्रदेश में आ रहे हैं। सबसे ज्यादा निवेश मिल रहा है पश्चिमी उत्तर प्रदेश को। पश्चिमी उत्तर प्रदेश को टोटल जो है 45% लोग निवेश कर रहे हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। इसके बाद पूर्वांचल में भी 29% से ज्यादा निवेशक पहुंच रहे हैं और इसके अलावा वाराणसी में बहुत ज्यादा निवेश हो रहा है। वाराणसी उत्तर प्रदेश का शीर्ष निवेशक है। सबसे ज्यादा निवेश बनारस में किया जा रहा है, गोरखपुर में किया जा रहा है। तो प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का क्षेत्र है तो बिल्कुल यहाँ पे होगा। बाकी पूर्वांचल में भी काफी, बुंदेलखंड में हो रहा है, तो हर जगह पे निवेश हो रहा है। सबसे ज्यादा पश्चिमी उत्तर प्रदेश, फिर पूर्वांचल और फिर आपका बुंदेलखंड, ठीक है। और लखनऊ को भी काफी निवेश किया जा रहा है, जो आपके सेंट्रिक क्षेत्र हैं यहां पर भी खूब निवेश हो रहा है, लखनऊ, लखीमपुर खीरी। तो उत्तर प्रदेश के सभी क्षेत्रों को बेहतर बनाना है, ये ध्यान रखना है। बुंदेलखंड में सबसे ज्यादा निवेश आपका झांसी क्षेत्र को हुआ है और नवीकरणीय ऊर्जा को सबसे ज्यादा निवेश किया गया है कि रिन्यूएबल एनर्जी पे काम किया जा सके। तो नवीकरणीय ऊर्जा, नवीकरणीय ऊर्जा के लिए सबसे ज्यादा निवेश की बात की गई है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये इन्वेस्टर समिट है, यहाँ पे निवेशकों के लिए एक अनुकूल वातावरण, उनके लिए बहुत सारे मौके दे करके इसको लेकर के काम किया जाता है, इसको लेकर के चर्चा होती है, डिस्कशन होता है, ये आप सभी को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। एक, एक आपकी जो है संस्था है जिसका नाम है Duff and Phelps. Duff and Phelps के द्वारा सेलिब्रिटी ब्रांड वैल्यूएशन स्टडी, इनके द्वारा एक रिपोर्ट निकाली जाती है, celebrity brand valuation study report, कि किस सेलिब्रिटी की क्या ब्रांड वैल्यू है, है ना। आप देखते हैं ना, बहुत सारे ब्रांड एम्बेसडर बनते हैं, बहुत सारे एडवर्टीजमेंट करते हैं। तो इस समय जो है आ, संस्था का नाम बता रहा हूं, Duff and Phelps Kroll business करके पूरी ये संस्था है।
डफ एंड फेल्स, ठीक है, ये संस्था है आपकी डफ एंड फेल्प्स, फेल्प्स, हाँ ये है। इस संस्था के द्वारा एक रिपोर्ट आपकी celebrity brand valuation study report, इस रिपोर्ट के तहत सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू है रणवीर सिंह की, इनकी है सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू कितनी है, एक सौ इक्यासी दशमलव सात मिलियन डॉलर, मिलियन डॉलर सबसे ज्यादा ब्रांड वैल्यू इनकी है। नंबर एक पर आपके हैं रणवीर सिंह, और इससे पहले आपके विराट कोहली थे, विराट कोहली अब दूसरे नंबर पे आ गए हैं, एक सौ छिहत्तर दशमलव नौ मिलियन डॉलर इनकी है, मिलियन डॉलर इनकी है, और रणवीर सिंह नंबर एक में है, ठीक है। और यदि हम एक्ट्रेस की बात करें तो एक्ट्रेस में आलिया भट्ट नंबर एक है, आलिया भट्ट नंबर एक में है, नंबर एक में आपकी आलिया भट्ट है, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। आलिया भट्ट आपकी नंबर एक में है और कितना है, एक सौ दो दशमलव नौ मिलियन डॉलर, एक सौ दो दशमलव नौ मिलियन डॉलर, मिलियन डॉलर, एक सौ दो दशमलव नौ मिलियन डॉलर वैल्यू के साथ जो है ये देखा जाए तो चौथे नंबर पे है। और जो है जो हम महिला सेलिब्रिटी की बात करें तो उसमें नंबर एक है, महिला सेलिब्रिटी में नंबर एक है, ध्यान रखिएगा, महिला सेलिब्रिटी में नंबर एक है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट जो आपका आ रहा है ना, अगला टॉपिक आ रहा है यूनियन बजट। तो मेरी इच्छा है कि ये टॉपिक मैं कल कराऊं आपको यूनियन बजट का, कल से हम ये टॉपिक को इत्मीनान से करेंगे। यूनियन बजट देखो एक साथ नहीं कराने वाला, मैं थोड़ा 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 करके आपको करवाऊंगा, ठीक है। आ, आज कुछ करा दिया, कल कुछ करा दिया, तो कल से केंद्रीय बजट की क्लास करेंगे और साथ में पांच टॉपिक जो हम करेंगे वो हमारे रेगुलर रहेंगे, ठीक है। तो आप सभी लोग तैयार हो जाएगा, कल से हम केंद्रीय बजट रहेंगे। आज मैं सूचना देने के लिए आप लोगों को करवा रहा हूं, आप लोग कह भी रहे थे, तो केंद्रीय बजट को लेकर के पांच दिनों में क्लास कंप्लीट कर लेंगे। डेली हम पांच से छह दिन, अभी हमारे पास पर्याप्त समय है, हम मैं आने वाले पांच से छह दिनों में थोड़ा थोड़ा करके कराऊंगा, तो याद करते जाना और आपको चीजें हो जाएंगी। इकोनॉमिक सर्वे में एक दिन लगेगा, एक से दो दिन में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट तथ्य हैं इकोनॉमिक सर्वे के बता दूंगा, जो एग्जाम ओरिएंटेड है, जो आपको पता होना चाहिए। तो बजट वाला टॉपिक कर करें, कल करेंगे। आज के लिए देखिए पहले तो एक ये ब्रांड वैल्यू रिपोर्ट जो आपकी आई है स्टडी डफ एंड फेल्प्स के द्वारा, तो रणवीर सिंह नंबर एक में, दूसरे नंबर पे ये यूपी इन्वेस्टर जो है समिट है आपकी, इसके बारे में हमारी चर्चा हो गई और इसमें यूपी को एक ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ ले जाना है। इसके बाद तीसरी जो है ये एनिमल हेल्थ समिट आपकी हुई थी, इंडिया की पहली एनिमल हेल्थ समिट है, ये आपकी हुई थी। इसके बाद भारत के विदेशी कर्ज के बारे में यहाँ पे चर्चा है कि छह सौ तेरह दशमलव एक बिलियन डॉलर का विदेशी कर्जा है हमारे पास। ये आपकी जलवायु परिवर्तन सूचकांक था जिसमें डेनमार्क आपका नंबर एक में है, भारत आपका आठवें नंबर पे है, ये हमारी चर्चा हुई। इसके बाद ये एशियन डेवलपमेंट आउटलुक था जिसमें से भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो आपकी 2022 में 6.8 है, 2024 और 2023 का भी इन्होंने तो 2023 में 6.4 और 6.7 2024 के लिए इन्होंने बताई है। ऐसे ही आपका ये आईएमएफ के द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलेट जारी किया जाता है। इसमें इंडिया की बात करें तो इंडिया की जीडीपी 2022 में 6.8, 2023 में 5.9 और 2024 में 6.3 ये जारी होगी। और इसके बाद ये आपका जो है आरईसी रूरल इलेक्ट्रिक कॉरपोरेशन जो है इसको महारत्न का दर्जा दिया गया है। इस तरीके से 12 महारत्न हो चुके हैं और 12 ही नवरत्न कंपनियां हो गई हैं। 12 नवरत्न हैं और 12 महारत्न कंपनियां हैं। तो आज के लिए Current Affairs के टॉपिक के अंतर्गत इतना ही रखेंगे। यूपी बजट भी करवा देंगे, बिल्कुल घबराओ मत, यूपी का बजट भी हो जाएगा भाई, क्यों परेशान हो। यूपी बजट पे वीडियो दे देंगे और साथ में मैं करवा भी दूंगा, थोड़ा बहुत आपको बता दूंगा, टेंशन मत लो, करवा दूंगा, मैं हूं। यूपी बजट पहले इंडिया का कर लेते हैं, इंडिया वाले में कल से स्टार्ट करेंगे, आप लोगों की बजट की टेंशन खत्म हो जाएगी और बजट पढ़ लोगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे Current Affairs में, आज के लिए इतना ही रखेंगे, ठीक है।